हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे ई सी एच टी टेन के बारे में। ई सी एच टी टेन जो खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया में, उनके बारे में। ये खेला जाएगा सोलविनगर्न और टोमन का बीच। सोलविनगर्न और टोमन का बीच जो मुकाबला होगा वो होगा इंडियन समय अनुसार कल शाम को बारह बजे, साढ़े बारह बजे। कल शाम को साढ़े बारह बजे जो मुकाबला होगा, इस मुकाबले में कौन सा टीम स्ट्रांग होगा, कौन सा टीम कमज़ोर होगा, साथ ही साथ पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच या बैलेंस पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन चलेगा, अगर बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर चलेगा, अगर बैलेंस पिच है तो कौन सा ऑलराउंडर चलेगा, अगर बैटिंग पिच है तो कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन सा बैट्समैन को दे। सारा डिटेल इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना है। सबसे पहले विकेट कीपर में सिलेक्शन परसेंट हाई का हिसाब से देखा जाए तो आई सिंह का है, जिनका सिलेक्शन परसेंट तिरासी पॉइंट सात परसेंट है। लेकिन यहाँ पर देखिए ये तीन सौ सात पॉइंट दिया है, लेकिन रिसेंट का मुकाबले जिस ग्राउंड पर होने जा रहा है उसमें एक मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबले में अच्छे खासे पॉइंट दिया है और ये ग्राउंड भी इन्हें सूट करता है, रिसेंट के फॉर्म भी अच्छे हैं, इसलिए मैं आई सिंह को अपनी टीम में लूँगा। अब बात कर लेते हैं जैड ग्रेली, इनका भी सेम टू सेम एक मुकाबले इस टीम के खिलाफ खेले हैं और जिस ग्राउंड पर मुकाबला हुआ है उस ग्राउंड पर भी ये एक मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबले खेले हैं, ये भी अच्छा खासा प्रदर्शन किए हैं। इन दो विकेट कीपर में से किसी भी विकेट कीपर को ट्राई कर सकते हैं। आप चाहें तो दोनों को लेकर जा सकते हैं, आप चाहे तो ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाते हैं तो एक के लेकर जा सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग दोनों को लेकर जाएंगे तो ज़्यादा सेफ रहेगा। किस कंडीशन में दोनों को लेकर जाना है, जो टीम पहले टॉस जीतेगा वही टीम जीतने का 99% चांस है। और हालांकि vcc काफ़ी स्ट्रॉन्ग है जरियल से, लेकिन 10% चांस है जीतने का एस एल का, vcc का जो है उनका 90% जीतने का चांस है। इन दो विकेट कीपर में से किसी को ट्राई कर सकते हो, चाहे आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग, मेगा जीएल, जीएल का सेफ टीम। आपको लगता होगा भाई इस दोनों को तो सिलेक्शन परसेंट हाई का हिसाब से बात करते हैं, लेकिन मैं सिलेक्शन परसेंट हाई का नहीं, आपको एक सजेस्ट कर सकता हूं कि दोनों का रिसेंट के फॉर्म अच्छे हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड, अ, अच्छे हैं, ग्राउंड सूट करता है, इसलिए। अब बात कर लेते हैं बैट्समैन में।
बैट्समैन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है वो है बैटिंग पिच गुड पर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ सैंतालीस है। Venue Srivan cricket ground Lahore Australia में खेला जाएगा, लाहौर ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। और यहाँ पर एम सेम रिसेंट का फॉर्म में काफ़ी धमाल मचा कर आ रहा है। पाँच मुकाबले खेले हैं, पाँचों में अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। हर कोई इसे कैप्टन और वाइस कैप्टन लेकर जाएगा। I F का सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है, लेकिन इन्हें पॉइंट दो सौ सत्तासी पॉइंट दिए हैं रिसेंट के मुकाबले में, फिर भी सिलेक्शन परसेंट हाई है। लेकिन आप लोग कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे दें और क्यों दें, आप भी जानते हैं टी टेन में प्लेयर मैटर नहीं करता है, कैप्टन और वाइस कैप्टन मैटर करता है। अगर आप लोग सेफ प्लेयर लेते हैं, मात्र एक से दो रिक्सी जिसे यूनिक कहते हैं, अगर आप लोग ले लेंगे, कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे परफॉर्म कर गया तो आपका टीम नंबर एक आने से कोई नहीं रोकेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर तीसरा बैट्समैन के रूप में आर सिंह, रिकॉर्ड ठीक ठाक है, एक मुकाबले खेलने का मौका मिला है जिसमें बहत्तर पॉइंट दिया है। एच झा भी एक मुकाबले में तैंतालीस पॉइंट दिया है और ये पी सिंह फ्लॉप्स हुए हैं। अब देखिए इन पांच बैट्समैन में से अगर आप लोग यूनिक थोड़ा रिक्सी लेना चाहते हैं तो तीन बैट्समैन को मैं बता दिया हूं, हालांकि सेव लेना चाहते हैं तो दो बैट्समैन को आप के नज़र के सामने में रखा है। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आप लोगों को ये जानकारी दे देते हैं, दोनों टीम के तुलना किया जाए तो स्ट्रॉन्ग vcc है। और यहाँ पर दो साल का ग्राउंड की बात करें तो यहाँ पर दो साल ग्राउंड पर इस मुकाबले हुए हैं दो साल पहले टी टेन का, जिसे ग्राउंड जो है यहाँ पर पेसर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है और बैट्समैन को। अपने टीम में स्पिनर से ज़्यादा पेसर को कैप्टन और वाइस कैप्टन दे। लेकिन यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए हर कोई स्पिनर जो है धमाल मचा रहा है, पेसर भी धमाल मचा रहा है, इसलिए आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं रिसेंट के फॉर्म के अनुसार स्पिनर को ले सकते हैं। अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन देना है तो पेसर को ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पर आ रहनी अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा, वो कम ठीक ठाक प्रदर्शन करे I Q. इन्हें पांच बैट्समैन ऑलराउंडर में से किसी भी ऑलराउंडर को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। यू ए यूसुफल अच्छा खासा है। ये कुल मिलाकर छः ऑलराउंडर में से किसी ऑलराउंडर को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप लोग सेव लेना चाहते हैं तो चारों का कर सकते हैं, यूनिक लेना चाहते हैं दो तीन जो करना है आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं। जायद का अच्छा खासा रिकॉर्ड है, टीकरण ठीक ठाक है, एस अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। मैं देखिए हमेशा ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाता हूं, जिसके कारण मैं अपने टीम में कोई ना कोई तीन प्लेयर ऐसा लेता हूं जिसे हर कोई लेकर जा रहा है, हर कोई छोड़ कर जा रहा है। मैं अपनी टीम में वैसा प्लेयर को ज़रूर मौका देता हूँ। इसलिए मैं अपनी टीम में सबसे पहले इन दो विकेट कीपर को ज़रूर लूँगा। दोनों का लाजवाब प्रदर्शन है, मैं दोनों को लूँगा। अब आते हैं बैट्समैन में। बैट्समैन में यहाँ पर एम सबको हर कोई लेकर जाएगा, अच्छा खासा प्रदर्शन भी करता है, रिकॉर्ड भी अच्छे हैं, ठीक ठाक रिशन के फॉर्म खेल कर आए हैं, लाजवाब पॉइंट देता है, क्योंकि ये इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, पिच भी बैट्समैन को सपोर्ट करता है। फिर कौन लिया हूँ इन दो बैट्समैन को लेने के बाद देखिए अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में के अहमद अच्छा खासा है, ए अकर ए अकबर जान अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा, के कुमारी ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, ए क्यू ठीक ठाक प्रदर्शन कर सकता है। इन चार जो है, इन चार ऑलराउंडर में से किसी भी ऑलराउंडर को ट्राई कर सकते हैं। अब आते हैं बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में इंपॉर्टेंट बॉलर के रूप में रहने वाला है वो है जडन। रिकॉर्ड की दृष्टि से एस एम को लूँगा, टी कैमन को लूँगा, लो सिलेक्शन परसेंट है। अगर आप लोग ज़्यादा लो लेना चाहते हैं तो मैं एटी कन को लूँगा, एक सिलेक्शन परसेंट लो के लिया हूँ, बाकी बॉलर सेव मैं लिया हूँ। अब यहाँ पर देखिए चार ऑलराउंडर भी सेव लिया हूँ। अब मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन थोड़ा यूनिक ज़रूर बनाऊंगा। यहाँ पर देखिए बीसी के जिस तरह से मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हर कोई यहाँ पर अड़तीस परसेंट इसे कैप्टनसी है एम सेवन को, वाइस कैप्टन यहाँ पर एजन को, लेकिन मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कुछ यूनिक ट्राई करने वाला हूँ ताकि मेरा टीम एक अच्छा और यूनिक बने। ए सबको कैप्टनसी कम है, दस परसेंट है, मैं कैप्टन इसे दिया हूँ। ये कमज़ोर टीम का है। अगर ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग टीम से भी लेना चाहते हैं तो मैं कैप्टन इसे दिया हूँ, पेसर भी है ठीक ठाक है, वाइस कैप्टन इसे दिया हूँ। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है।
चोर।
फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।
दोस्तों आप चला।